बच्चों alpha beta be the roots of the alpha beta be the roots of the equation x square minus three x plus p and gamma delta be the roots of the equation x square minus six x plus q. Alpha beta gamma delta form a geometric progression then, है ना। बच्चों इस टाइप के तो बहुत सवाल आए हैं, इसमें कुछ नहीं करना होता, आपको जो सम ऑफ रूट है यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर भी आपको सम ऑफ रूट लिखना है। और यूजुअल आप मान लो A A R A R square है ना, ए आर क्यूब, तो ए इंटू वन प्लस आर, बच्चों ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी, थ्री आ गई। यहाँ पर कितना आ जाएगा बच्चों, A R square into one plus R, ये वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स आ गई। बच्चों आर स्क्वायर का वैल्यू कितना आ गया, टू आ गया, ठीक है, खत्म ही हो गया मेरे ख्याल से सवाल, ठीक है। बच्चों क्यू कितना आएगा, क्यू और पी, बच्चों पी एक्चुअली क्या प्रोडक्ट है ना, तो यहाँ पर प्रोडक्ट है तो, और क्यू, क्यू यहाँ पर प्रोडक्ट है इन दोनों का है ना, A R square A R की पावर फोर। बच्चों ऐसा ना करें अपन क्यू बाई पी निकाल लें, है ना, तो two Q by P plus one लिखा है और टू क्यू बाई पी और माइनस वन लिखा हुआ है। बच्चों क्यू बाई पी देखते हैं, क्यू है आपका बच्चों ए वाला टर्म तो कट जाएगा, है ना, तो क्यू में आपका कितना आएगा, आर की पावर, क्यू में आपका A R square A R cube, तो आर की पावर फाइव आएगा, ठीक है बच्चों। इसमें आएगा ए ए आर, तो आर की पावर फोर है ना, तो बच्चों टू आर की power four plus one upon two R की पावर फोर है ना, माइनस वन लिखा है। देखो भी कितना आ रहा है, आर स्क्वायर अगर टू है तो आर की पावर फोर कितना आ जाएगा, आर की पावर फोर आ जाएगा फोर है ना, फोर तो eight, eight plus one nine, nine by seven आ रहा है बच्चों, है ना भाई, नाइन बाई सेवन दिख रहा है क्या?